Subscribe कीजिए uchit upay चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यदि आप तंत्र मंत्र द्वारा अपना जीवन सुखी बनाना चाहते हो या आप इन चीज़ों में रुचि रखते हो तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए।
जय श्री कृष्ण। बहुत सी मेरी माताएं बहनें हैं जो काफ़ी समय से परेशान हैं अपने पतिदेव को लेके। उनके पतिदेव कहीं गलत दिशा में चले गए हैं, किसी स्त्री के चक्करों में पड़ गए हैं, कोई बिना बात के लड़ाई झगड़ा करते हैं अपने घर पे, जो कि घर से घर छोड़कर चले गए हैं। जो भी मेरी माताएं बहनें हैं उनके पति घर छोड़कर चले गए हैं, तो ये वीडियो आज उनके लिए है। और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और Subscribe कर दीजिएगा, क्योंकि जो भी ये उपाय हैं ये आपको कहीं और नहीं मिलेंगे। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने फ़ायदे के बारे में सोचते हैं, लेकिन हम अपने फ़ायदे के बारे में नहीं सोचते। हम ये सोचते हैं कि आपकी घर गृहस्थी बिल्कुल ठीक बनी रहे और ना ही हम किसी से पैसे लेते हैं। काफ़ी माताएं बहनें जो हैं, जो मेरे संपर्क में हैं, उनके रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि उनके साथ काफ़ी लोगों ने ठगी करी है, लेकिन हम नहीं चाहते कि उनके उनके साथ कभी और किसी भी तरह की ठगी हो। तो जो मैं ये उपाय बता रहा हूँ ये मेरी माताएं बहनें उनके लिए है। और इसको Subscribe कर दीजिएगा चैनल को और सभी लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो अपनी समस्या का समाधान कर सकें। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये उपाय किस तरह से किया जाता है। जो भी स्त्रियाँ हैं उनके पतिदेव किसी गलत राह पर निकल गए हैं, या फिर वो अपना घर बार छोड़कर चले गए हैं, या किसी पराई स्त्री के पीछे दीवाने हो गए हैं, तो आपके लिए ये वीडियो है। आपको ये उपाय जो करना है, शुरुआत आपको शुक्रवार से करनी है। और जो ये मंत्र है, मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीं क्रूम पिश्चिनी नाम मम वश्यम भवंती। मंत्र को दोबारा सुनिएगा, ओम ह्रीं क्रूम पिश्चिनी नाम मम वश्यम भवंती। ये आपको लगातार पाँच शुक्रवार इस मंत्र का जाप करना है। जब ये मंत्र पूरे हो जाएं आपके पाँच शुक्रवार, उसके बाद एक सफ़ेद कलर का सादा कागज़ लेना है। कागज़ के ऊपर अपने पति का नाम लिख दीजिएगा और उसके अंदर एक मोर की कलगी लेकर उस कागज़ में लपेट दें। उसके बाद जो मैंने आपको ये मंत्र बताया है, इस मंत्र का आप ग्यारह बार जाप कीजिए। फिर इसे फिर इसे रेशम के कपड़े से बांध दीजिए और फिर इस कपड़े को आप अपने घर में रखिए सात दिन, सेव रहे बिल्कुल और किसी की नज़रों में ना आए ये चीज़ें। सात दिन रखने के बाद आपको एक ऐसे स्थान पे जाना है जो बिल्कुल एकांत हो और जहाँ पे आपको ये कोई करते हुए या फिर कोई उपाय करते हुए ना देखे। फिर उसको आप देसी घी में जला दीजिए। और जो भी आप उपाय करते हो या किसी भी तरह की समस्या का समाधान कर रहे हो, किसी के आगे शेयर कभी मत कीजिएगा, क्योंकि अगर जब भी आप शेयर करोगे तो जो उसका प्रभाव है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और जो भी मैं आपको उपाय बताता हूँ ये बिल्कुल कारगर उपाय हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि माताएं बहनें हैं उनको सही जानकारी मिले। जय श्री कृष्णा।